जिसी तस्वीर आपको दिखाते हैं गिर्गाउ चौपाटी पर इस वक्त हम हैं और आप देखे कि बड़ी बड़ी जो मूर्थियां होती हैं गंपनी पपा की अलग अलग पंडालों से वो इस वक्त गिर्गाउ चौपाटी की तरफ बढ़ रही हैं और आप देखे इतनी अंदर आप देख सकते हैं जहां तक आपकी नजर जाएगी सिर्फ और सिफ बपा और बपा के भक्त यहां पर दिखाई देंगे आज जो धोश है गंपती बपा मुर्या अगले वरस तू जल्दी आयाने की अगले वरस आने की कामना के साथ आज बपा की विदाई हो रही है दस दिनों तक पूरे मुंबई में बहुत खुबसूरत महौल था हर जगह पर बड़े बड़े गनपती पंडाल बड़े बड़े गनपती मूर्तियां देश और विदेश से जो लोग हैं वो आते हैं इस समय बपा के दर्शन के लिए आपने लाजा का जिकर की कई ऐसे लाकियां भी इन मूर्तियों के आगे चलती हैं जो अलग-अलग थीम पर आधारित होती हैं सुबह से यह विसर्जन का जो कारिकर में शुरू हाता जो कल सुबह तक चलेगा लालबाग के राजा का जो उनका प्रोसेशन है लालबाग से शुरू होता है यहां तक आने में किसी से समझ सकते हैं कि कि कितनी बड़ी तादाद में बपबा के साथ लोग चलते हैं बहुत धीमी गटीशन का प्रोसेशन चलता है यहां से होते हुए प्रोसेशन आगे बढ़ता है जहां पर मुस्लिम समाज के लोग भी अलालबाग के राजा पर फूल अरपंड करते हैं तो बेड़ी खुश्चुरत, खुश्चना महौल होता है 10 दिनों तक का और 10 दिन के बाद जब बपा की विदाई होती है तो लोगों की आखों में जाहिर सी रात है दुख होता है लेगिन खुशिष बात क्यों होती है कि अगले बरस बपा फिर आएंगे और यही कारण है कि बपा के जाने के साथ साथ घोश होता है गंडपजी बपा मूरिया अगले बरस तु जल दिया और आपको बता दे कि विदाई में कोई खलल ना पड़े इसके लिए बकाईदा पुलिस ने भी तैयारी कर रखी है पुलिस ने हर जगह पर CCTV कैमरों से बकाईदा नजर रख र कि किसी भी बिखन के पूरी हो खुष्णमा माहौल में हो वह अगर संभव हो सके तो जो मतब्रदेश के दर्शक है मुंबई वास्यों के इस उत्षा को महसूस कर सकें कुछ उद्धोश आप उनसे लगवा सकें अगर आपके असपास लोग मौजूद हो तो कि यहां पर कुछ लोग के इंसे बाचीत करते हैं उद्धोश आप जीड़े कंपा अगले बरस तू जल्दी है क्या कहना चाहेंगा आज बपा की विदाई हो रही है इस बात का दुख है कि पपा जा रहे हैं लेकि खुशी इस बात की अगले सल्फी रहेंगे बपा तो हर स कि अगले बरस तू जल्दी है क्या बढ़िया माहूल है जो पपा के जाने से जी अश्विनी आके मैं आपने जो माहूल दिखाया है वो बहुत अद्बुद है अनिल लागर करो करते हैं मतमुर्देश राजधानी भुपाल में मौजुद हैं अनिल जरा आप भी तस्वरी दिखाये राजधानी भुपाल में क्या माहूल इस वक्त देखने को मिल रहा है विसरजन के खास दिन मौके पर देखे दिव्यांस भगवान गणेश की भक्ती की बात हो तो बच्चे से लेकर युवा बुजरूग हर कोई भगवान गणेश की भक्ती में लीन नजर आता है कुछ ऐसी ही तस्वीरे इस वक्त राजधानी भुपाल में देखी जा सकती है इस वक्त में प्रेमपुरा घाट पर मौजूद हूँ और यहां पर देखेंगे बड़ी संक्या में जो है भगवान गणेश को बदाई देने के लिए जो है विदाई देने के लिए लोग यहा पर जो है सुरक्षा के लियास्ट भी कड़े इंतिजाब यहां पर किये गए भगवान गणेश की जो है यहां पर देखेंगे पेले जो है विसर्जन से पेले यहां पर आरती की जा रही है पूजा की जा रही है उसके बाद जो है यहां पर जेसीबी की बदस से जो है आप बुजरूग सभी में देखेंगे कि बड़े धूमदाम से भगवान गणेश की प्रतिमा का विसर्जन करने लोग घाटों पर पोच रहें सुरक्षा की लिहास से अगर बात करें तो यहां पर कई तरह के इंतिजाम किये हैं कुछ लोगों से भी दिव्यांस में बात करने की कोशिस करूंगा लेकिन सबसे पहले यह तस्वीर देख लेंगे आप बड़ी संक्या में लोग जो है रहें बड़े दूमदाम से आप लोग देख रहे हैं कैसा कैसा रहा दस दिन बबा जो है जहां की बिटाई गई आज विसर्जन किया गया हमें स्प्रिक्ट्वली कनेक्ट होने का मौका मिलता है और काफी अच्छा लगता है अब क्योंकि विसर्जन हो रहा है गजा है है अ मौपाल में अब इंदौर कर रोकर लेते हैं शिर्मा मा वहाँ मौझद हैँ परिए ख़ान जि क्चरति करी कब दूबे हुए है आज विसर्जन के लिए लेकर भक्त गण क्या करने जा रहे हैं पहाँ पर तस्वीर हारहे हैं का ये जरा देखे लिए विडियो है वहां गरेश के उस्वती समापन जो है उस्वत्व समापन की और यहां पर जोश और उल्लास भीखा जा रहा था भी तरद दिनों से वैंड कई ना कई सद्मोता नजर आ रहा है जिसके लगतार जो है लोगों को बवां से गरेश के लिए यहां पर ववां गरेश की मूर्पी को रख रहे चुकी वे पूरी वबस्ता जो है नगर निगम दोरा की गई है कि नगर निगम ने पूरे इन बहुर शहर में लगबख 13 जगहों पर इन सब्सीजों का बवस्ता कर ली गई है कि कोई भी जो है सदालू जो है भक्त गरण ग